हएए लुकर बसwałए मेरे कवेडियो आपको कमेंट्स पर ही देखने को मिलती है १िस तरह के मेरे वीवर्ट्स मुझे करते हैं की सर हम Assist करना यह हमारा गूल औहरे उन कहते हैं और लुद्टि से लिए किसे से जबले सबach हुक किए समय हो कि द्रसंदिक सबैं। कर सकते हैं आपके लिए जरूर बना दूंगा देखे पॉस्टीबल होता है कुछ चीज होगा तो रिप्लाइ में कमेंट में करता हूं लेकिन कुछ शेर मारकेट ग्रोथ हो रही है ये जम मार्केट में पैसा बढ़ रहा है तो मेरा भी पैसा बढ़ेगा और अगर इकनों में ग्रोव नहीं देखने को मिलेगे देश की तो मेरा पैसा भी इसाफना नहीं होगा तो बहुत अच्छी कम ही लेना चाहूंगा क्योंकि first time investment है तो ऐसा plan मुझे suggest कर दीजे 20 साल के लिए मुझे investment करना है किस तरीके से मैं अपनी financial planning लेकर चलूँ एक small amount से शुरू करके दीरे-दीरे मैं उसको बढ़ाऊंगा तो इसी तरह की planning इनके लिए मैं तयार करिए अच्छा सा fund इनके लिए मैं अगर आप लोगों ने investment अपना शुरू नहीं किया है mutual fund में SIP नहीं शुरू की है तो आप लोग भी कोशिश करें अपने risk tolerance को देखते वे एक SIP बले छोटे सा amount से शुरू करें लेकिन शुरू जरूर करें देखे जब तक शुरू नहीं करेंगे तब तक आपको proper idea नहीं हो आपको बहुत बड़ा amount बना कर दे सकता है क्योंकि यहां जो पैसा बनता है वो compounding power के साथ बनता है तो पैसे में growth आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है अगर अच्छा असा plan आपने choose कर लिया और अच्छा पैसा आपके return आपको अच्छे मिल गए तो बहुत 1000 रुपे महीने का इनका investment है उसके हिसाब से जो funding को मैं suggest कर रहा हूं क्योंकि बहुत ज्यादा रिस्क में नहीं जाना चाहते परस्ट टाइम इंवेस्टर है लार्ज के टेगरी के पर्ड में इंवेस्ट कर सकते हैं काफी अच्छा रही गा इनके लिए पंड का नाम है जादा अच्छा है देखें फर्स्ट टाइम इंवेस्टर हैं कम रिस्क में जाना चाहते हैं अच्छी कंपनियों के स्टॉक्स में इंवेस्ट करना चाहते हैं लार्ज के कैटेगरी काफी बढ़िया रहती है लेकिन जो लोग इसका पंडा समझ गए हैं मिचल पंड का लोग फण साइस देखेंगे कैसा हमें देखने को मिलता है पंड साइस से पता चल जाएगा कि कि इस पंड में इन्वेस्ट किया हुआ है साथ साथ ही साथ इसका expense ratio देखेंगे क्या खर्चे है इस फंड के जो यह हमसे लेता है साथ इसकी holdings देखेंगे देखेंगे holdings को देखना बहुत जरूरी होता है holdings से हमें idea होता है कि हमारा पैसा आखिर invest कहां हो रहा है देखें हम अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं अपना पैसा हम लोग फंड मैनेजर के हाथ में जो हम अपना पैसा दे रहे हैं वह उन पैसे को कहा किन स्टॉक्स पर इन्वेस्ट कर रहा है तो यह हमें holding से पता चलता है देखें सब कुछ पिक्चर आपके सामने clear होनी चाहि वाट करने को मिलता है तो फिफटी हpowers 15 k defens करोण रुपे नदरा हजारá टो सुक्राइब करोड मेध मिलता है एकसे नक्राही मिलता है डिशियों देखने वर देखने को मिलता है देखें के मार्केट के हिसाब से घर में बात करूं सबसे ज्यादा पैसा आपका लार्ज कैप कैटेगरी की कंप्रियों में इन्वेस्ट किया जाएगा और उसरे का मिड़ कैप में और पिर स्मॉल कैप में अब इसकी परसेंटेज भी देख लेते हैं कितना कितना पैसा इंवेस्ट किया हुआ है देखिए लार्ज कैप में इन्वेस्ट किया है 80.38 परसेंट और मिड़ कैप में किया है 12.88 परसेंट और स्मॉल कैप में किया है 6.25 परसेंट देखिए पोर्ट करेंगे टॉप हंडेंड कंपणियों में आपका 80 परसेंट पैसा तो पॉट फॉट्फोलीय आपका बनाया देखे लार्ज केप में top 100 company है तो risk यहां कम रहता है लेकिन returns को भी maintain करके चलना है तो fund manager ने बहुत अच्छी तरीके से portfolio मनाया है ताकि आपको returns भी यहां अच्छे मिले चलिए दोस्तों अगर company wise थोड़ी बहुत holdings आप देखना चाहते हैं ताकि आपको better idea हो जाए कि पैसा कि company इंवेस्ट है वो देख लेते हैं SDFC bank में ICIC bank में Reliance Industries में SBI में L&T में ITC Axis Bank Infosys Hindustan Lever HCL Technologies अब आप समझ सकते हैं कि इतनी बड़ी-बड़ी company countries State Bank of India अगर यह लोग यह company दिवाले हो जाती है जीरो हो जाती है तो आपका पैसा जीरो हो जाएगा यह चलती रहेंगी तो आपका पैसा भी ग्रो होता रहेगा यही आज की वीडियो में जो सज्जन है इन्होंने कमेंट किया है बहुत अच्छी बात इन्होंने कहीं थी कि बड़ी बड़ी कंपनियों में पैसा इन्वेस्ट है बड़ी बड़ी कंपनिया इतनी जल्दी दिवालिया नहीं होती है इसलिए आपका पैसा ग्रो यहां पर होता रहता है चलिए सेक्टर वाइस अगर में बात करूं देखिए इन्होंने सबसे ज्यादा पैसा finance में साथ ही साथ सर्विसेज में एनर्जी में और टेक्नोलोजी में भी पैसा इंदोने इन्वेस्ट किया हुआ है तो पॉर्टफोलियो बहुत अच्छी तरह से मिंटेन यहां पर किया गया है चलिए अब मैं बात कर लेता हूं रिटन्स की देखे रिटन्स की अगर मैं बात करूँ पिछले एक साल के तीन साल के पांस साल के रिटन्स की बात में नहीं करूँगा एक एवरेज रिटन्स की बात मिंगा एक तब ही बढ़ने निकाल कर दिया है कारण है इसकी holdings holdings बहुत जबर्दस्त हैं तो यह return हमें यहां देखने को मिला है अब इस return के हिसाब से हम लोग SIP की यहां बात करेंगे अब बात करेंगे हम लोग SIP की देखिए मंतली जो इनका investment इन्होंने मुझे बताया है वो बताया है 3000 रुपे लेकिं इन्होंने कहा था कि दीरे दीरे इस पैसे को बढ़ा लेंगे इसका मतलब है कि इनको step up SIP कर लेनी चाहिए अब step up SIP से क्या होगा इनका पैसा दीरे दीरे इसी फंड में बढ़ता जाएगा step up इनको लगा लेना चाहिए 500 रुपे पर year का रिटन की अगर मैं बात करूं देखे 17% का रिटन हमें यहां पर मिला है 17% का अगले 20 साल की मैं बात कर रहा हूं हो सकता है इसे ज्यादा भी हमें देखने को मिल जाए लेकिन मार्केट बेस रिटर्न हो सकता है कम भी देखने को मिल जाए इसलिए में आप 17 परजेंट जो मिला है वही अभी फिलाल लेकर चल रहा हूं अब बात करूंगर मैं जूरेशन की 20 यह तक यह S.I.P. को चलाना चाहते हैं 20 यह तक इसमें जो इनका टोटल इन्वेस्ट पैसा होगा वह देख लेते हैं कितना होगा और फाइनल एक वैल्यू जो इनको देखने को मिलेगी 20 साल के बाद वह क्या देखने को मिलेगी और उस चीज को समय लेते हैं अ देखें दीरे-दीरे कितना बड़ा इमांट हम लोग S.I.P. में इन्वेस्ट कर देते हैं मंतली 3000-3000 जा रहा है कितना बड़ा इमांट हमारा यहां इन्वेस्ट हो जाता है देखें पाइनली जो वैल्यू देखने को मिलेगी न वह मिल रही है 1.08 करोड एक करोड आठ लाक रुपे तक की वैल्यू आपको यहां देखने को मिल सकती है अगर आपके रिटर्स फंड के हिसाब से फ्यूचर में भी 17 परसेंट रहते हैं तो तो काफी अच्छा फंड है S.I.P. अगर आप शुरू करना चाहते हैं इस फंड में आप इंवेस्टमेंट अपना शुरू कर सकते हैं फंड के होल्डिंग्स को वगेरा सब बहुत ही बढ़िया है देखें S.I.P. करें स्टैप अप लगा करें आपको फ्यूचर में बहुत बड़ा फाइदा देखने क को मिलेगा बागी दोस्तों यह को रिकमेंटेशन वीडियो नहीं है जब भी इन्वेस्ट करें सोच समझ कर करें अपने रिस्क टॉल्टरंस को देखते हुए करें और फंड के बारे में रिसर्च करने के बाद ही करें बागी वीडियो आपको कैसी लेगी आप लोग कमेंट में जरूर बताईएगा पसंद आई हो तो लाइक शिर भी कीजेगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं उसको भी सब्सक्राइब आप जरूर कीजेगा धन्यवाद